हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल educated bharat में। दोस्तों आज की वीडियो में हम शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2023 के विजेताओं के नाम ट्रिक के माध्यम से देखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए, तो प्लीज़ वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। देखिए सबसे पहले ये जानते हैं कि ये जो पुरस्कार है किसके द्वारा दिया जाता है, तो ss bhatnagar पुरस्कार CSIR यानी कि council of scientific and industrial research द्वारा दिया जाता है। CSIR की स्थापना कब हुई है, तो 26 सितंबर 1942 को, और इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। तो आपको इतना याद रखना है, ये जो CSIR है ये ही शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार देता है। अब देखिए CSIR के पहले महानिदेशक थे ss bhatnagar, जिनके नाम पर ये पुरस्कार दिया जाता है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि ये जो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो ये विज्ञान के क्षेत्र में यानी कि Science के क्षेत्र में दिया जाने वाला महत्वपूर्ण पुरस्कार है। आगे देखते हैं कितने क्षेत्रों में दिया जाता है ये, तो ये विज्ञान के 7 क्षेत्रों में दिया जाता है। देखिए biology, physics, chemistry, maths, medicine, engineering और अर्थ Science, इन 7 क्षेत्रों में, विज्ञान के इन 7 क्षेत्रों में ये पुरस्कार दिया जाता है। आप देखते हैं किसको दिया जाता है ये पुरस्कार, तो देखिए प्रतिवर्ष 45 वर्ष से कम उम्र के वैज्ञानिक को ये पुरस्कार दिया जाता है। देश भर के संस्थानों के वैज्ञानिकों को उनके पिछले 5 वर्षों के उत्कृष्ट वैज्ञानिक कार्यों के लिए। पहला क्या है कि 45 वर्ष से कम की आयु होनी चाहिए साइंटिस्ट की, साथ में क्या इनके पिछले 5 वर्ष में इन्होंने उत्कृष्ट वैज्ञानिक क्षेत्रों में कार्य किया हो, जिसके लिए इन्हें क्या मिलेगा, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाएगा। पुरस्कार के तौर पर क्या मिलता है, तो 5 लाख रुपए और एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। आगे देखते हैं, आप देखिए 2023 में ये पुरस्कार किस किस को दिया गया है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर हमको क्या याद रखना है, देखिए बायोलॉजी में 2 लोगों को मिला है, एक डॉक्टर अमित सिंह और दूसरे हैं डॉक्टर अरुण कुमार शुक्ला। ठीक है, तो ये दोनों आपको याद रखना है। देखिए बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान, ठीक है, जीव विज्ञान यानी कि जीवन, जीवन कैसा होना चाहिए, अमिट होना चाहिए। हर कोई चाहता है उसका जीवन कैसा हो, अमिट हो, ना मिटने वाला हो, यानी कि अमिट हो। तो इससे आप क्या याद रख सकते हैं, अमित सिंह बहुत अच्छे से याद रख सकते हैं। इसके बाद देखिए जो जीव है, ठीक है, जीव, ये जीव जो होता है वो कैसा रहना चाहता है, अरुण रहना चाहता है। ठीक है, जीवन हमारा कैसा हो सकता है, अच्छा हो सकता है अगर हम अरुण की लाली में, यानी कि अरुण क्या होता है, सूर्य होता है, सूर्य की लाली में अगर हम सुबह सुबह उठें तो हमारा जीवन अच्छा हो सकता है। तो देखिए अगर आप हम, हम अपने जीवन को अमिट बनाना चाहते हैं, बिना मिटा हुआ बनाना चाहते हैं, तो हमें अरुण की रोशनी में उठ जाना चाहिए, यानी कि सूर्य की रोशनी में उठ जाना चाहिए, तो हमारा जीवन कैसा होगा, अच्छा होगा, ऐसे आप ये याद रख सकते हैं। देखिए ट्रिक बनाना आसान नहीं होता है, जैसे भी बस कैसे भी लिंक करके चीज़ों को हम याद रख सकते हैं, वैसे ही आसान तरीके से मैं आपको बता दे रही हूँ। अगर आपको ट्रिक से याद नहीं हो रहा है तो आप सिंपली भी नाम याद रख सकते हैं। देखिए केमिस्ट्री यानी कि रसायन के क्षेत्र में किसे दिया गया है, तो डॉक्टर कनिष्क विश्वास और डॉक्टर टी गोविंद राव को दिया गया है। तो देखिए केमिस्ट्री है ना, केमिस्ट्री यहाँ पर दिया है, तो जिस भी व्यक्ति से हमारी केमिस्ट्री अच्छी होती है ना, तो उसी व्यक्ति से अच्छी हो सकती है जिस पर हमें विश्वास है, जिस पर हम विश्वास करते हैं उसी व्यक्ति से हमारी केमिस्ट्री कैसी होती है, अच्छी होती है। और अगर हम विश्वास की बात करें तो सबसे ज़्यादा हमारी केमिस्ट्री हमें किसके साथ अच्छी रखनी चाहिए, तो गोविंद के साथ, यानी कृष्ण कन्हैया गोविंदा के साथ हमें सबसे अच्छी हमारी केमिस्ट्री रखनी चाहिए। तो केमिस्ट्री के क्षेत्र में किसे मिला है, डॉक्टर कनिष्क विश्वास, यानी कि जिस पे हमें विश्वास है उसके साथ हमारी केमिस्ट्री हमेशा अच्छी होगी। और हमें हमेशा केमिस्ट्री किसके साथ बनानी चाहिए, गोविंद के साथ, है ना, गोविंद यानी कि भगवान के साथ। अब देखिए आगे क्या है, आगे अर्थ Science, अर्थ Science में डॉक्टर विनोय कुमार सेकिया को दिया गया है, ठीक है। तो अर्थ को स्वच्छ रखने के लिए हमें सबसे विनय करना चाहिए, हमारा अर्थ कैसा रहे, स्वच्छ रहे, तो हमें सबसे क्या करना चाहिए, विनय करना चाहिए। तो विनय कुमार सेकिया, अर्थ Science में विनय कुमार सेकिया को दिया गया है ss bhatnagar पुरस्कार। इसके आगे देखिए इंजीनियरिंग में किसे मिला है, तो डॉक्टर देवदीप मुखोपाध्याय को इंजीनियरिंग के लिए ss bhatnagar पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, देवदीप मुखोपाध्याय, ठीक है, देवदीप, देव को दीप जलाओ और देव के मुख के सामने अध्याय पढ़ो, किसका, गीता का अध्याय पढ़ो। देव के सामने दीप जलाओ, उनके मुख के सामने अध्याय पढ़ो गीता का, ताकि वो आपको क्या करें, इंजीनियरिंग में पास करा दें, ताकि वो आपको इंजीनियरिंग में पास करा दें। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं, इंजीनियरिंग में पास होने के लिए आपको देव के सामने दीप जलाना है और उन, उनके मुख के सामने अध्याय पढ़ने हैं, ठीक है, मंत्र पढ़ने हैं, अध्याय पढ़ने हैं, ताकि वो आपको इंजीनियरिंग में क्या करा दे, पास करा दें। तो ऐसे आप नाम याद रख सकते हो किसे, डॉक्टर देवदीप मुखोपाध्याय का। अब देखिए मैथ्स, मैथ्स में यहाँ पर क्या दिया है, किसको मिला है, डॉक्टर अनीश घोष और डॉक्टर साकेत सौरभ। तो देखिए मैथ्स जो होता है ना, मैथ्स वो सबको घोस्ट की तरह लगता है, कैसा लगता है, भूत की तरह, घोस्ट की तरह। तो घोष, घोस्ट से आप क्या याद रख सकते हैं, घोष याद रख सकते हैं कि मैथ्स सबको कैसा लगता है, घोस्ट की तरह लगता है, यानी कि घोष। तो अनीश घोष को। और देखिए मैथ्स में हमको कई सारे संकेत पता होने चाहिए, जैसे प्लस है, ये माइनस है, ठीक है, ये डिवाइड है, है ना, और ये मल्टीप्लाई है, तो ये सब क्या है, संकेत है। तो मैथ्स में हमको बहुत सारे संकेत याद करने पड़ते हैं। तो संकेत से आप क्या याद कर लीजिए, साकेत। तो आपको याद हो जाएगा कि मैथ्स के क्षेत्र में किसे मिला है, एक तो डॉक्टर अनीश घोष और दूसरा डॉक्टर साकेत सौरभ। इन दोनों को ss bhatnagar पुरस्कार मिला है किसमें, मैथ्स के क्षेत्र में। इसके बाद देखिए मेडिसिन के क्षेत्र में किसे मिला है, तो डॉक्टर जीमन पनियामक्कल और डॉक्टर रोहित श्रीवास्तव, ठीक है, इन दोनों को दिया गया है मेडिसिन या चिकित्सा के क्षेत्र में ss bhatnagar पुरस्कार। तो देखिए यहाँ पर मेडिसिन, तो यहाँ पर जीवन दिया, जीवन को कर लीजिए जीवन। देखिए आजकल जीवन जीने के लिए जरूरी हो गई है क्या, मेडिसिन। मेडिसिन किस लिए जरूरी है, जीवन जीने के लिए। तो जीवन से आप क्या कर लीजिए, जीवन, और जीवन जीने के लिए क्या ज़रूरी है, मेडिसिन। और आप बिलीव नहीं करेंगे लेकिन वास्तव में क्या ज़रूरी है आज के टाइम में, मेडिसिन। तो वास्तव से क्या याद रख लेंगे, श्रीवास्तव, ठीक है, वास्तव से याद रखिए श्रीवास्तव। और क्या ज़रूरी है, तो मेडिसिन। तो जीवन और वास्तव, इससे आप क्या याद रख सकते हैं, मेडिसिन के क्षेत्र में किन दो व्यक्तियों को ss bhatnagar पुरस्कार दिया गया है। अब देखिए फिजिक्स के क्षेत्र में किसे मिला है, तो डॉक्टर कनक शाह, कनक शाह को मिला है फिजिक्स के क्षेत्र में। फिजिक्स का मतलब होता है भौतिकी। देखिए जो भौतिकी होता है, मतलब जो भौतिक है वो चीज़ें कैसी है, भौतिकी में सारी चीज़ें कर्ण कर्ण मिलकर, कर्ण कर्ण मिलकर क्या बनी है, भौतिक में सभी चीज़ें, है ना, कर्ण कर्ण से मिलकर बनी है। तो कर्ण कर्ण से क्या याद रखना है, कनक, कनक शाह को मिला है फिजिक्स या भौतिकी का ss bhatnagar पुरस्कार। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पुरस्कार है दोस्तों, मैंने आपको बहुत आसान ट्रिक से ये बता दिया है। देखिए जब बहुत सारे नाम होते हैं तो याद करना मुश्किल होता है, लेकिन अगर हम ऐसे ही आसान ट्रिक से पढ़ लें तो इसे याद करना आसान हो जाता है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।